कोतमा के कांग्रेस विधायक सुनील सराफ के वायरल वीडियो पर गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि विधायक सुनील सराफ पर कार्रवाई होगी, इसके लिए अनूपपुर एसपी को निर्देश दे दिए गए हैं। दरअसल विधायक सुनील का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था, जिसमें वो नए साल की पार्टी और अपने जन्मदिन के समारोह के दौरान मैं हूं डॉन गाने पर नाचते हुए हवाई फायरिंग कर रहे थे। विधायक ने मंच पर लाइसेंसी बंदूक से फायरिंग की थी। और चलिए इस खबर पर ज्यादा जानकारी लेंगे, सूरज हमारे साथ जुड़े हैं। सूरज, कांग्रेस विधायक सुनील सराफ का एक वीडियो वायरल हुआ है और अब गृह मंत्री ने कार्रवाई के निर्देश दे दिए हैं।
सार्वजनिक पार्टी थी, पचासों कैमरे चल रहे थे, उसमें अगर है तो फिर गड़बड़ क्या?
बिल्कुल प्रीता, जिस तरीके से नए साल का जश्न मनाते हुए कांग्रेस विधायक का एक वीडियो जारी हुआ है, खासतौर से उसमें एक बंदूक चलाते हुए वीडियो चल रहा है और गृह मंत्री ने कहा कि कार्रवाई होगी। हमारे साथ खुद सुनील सराफ हैं। सर, आपका एक वीडियो वायरल हो रहा है, उसमें बंदूक फायरिंग चला करते हुए दिखाई नजर आ रहे हैं। सर, गृह मंत्री कह रहे हैं कार्रवाई होगी।
गृह मंत्री जी ने यह नहीं कहा कि कार्रवाई होगी, उन्होंने कहा जांच कराई जाएगी पहले, और मैं उनके वक्तव्य का स्वागत करता हूं। यदि कोई बात आई है तो बिल्कुल उन्हें जांच कराना चाहिए, मैं खुद उसके लिए तैयार हूं। जांच तो करा लें कि वो था क्या। जबरन का धजी का सांप एक हमारे यहाँ कहावत वो बना दे रहे हैं, वो तमंचा है दिवाली वाला, उसको रिवॉल्वर बना दे रहे हैं। ऐसे कोई सार्वजनिक रूप से रिवॉल्वर चलाएगा?
तो नए साल के जश्न में आप क्या कोई दिवाली की तमंचा लेके जाते क्या आप उसमें जश्न में शामिल थे?
हाँ, दिवाली नए साल के जश्न में 12 बजे के लिए केक तैयार रहता है, पटाखों की लच्छी तैयार रहती है, और मेरे यहाँ आप भी जहां मनाए होंगे वहां भी आपने पटाखा फोड़ा होगा। हमने वो टिकिया वाला तमंचा भी चला दिया, ये अलग से कर दिया, तो अपराध कर दिया गया। ऐसा
तो इसके पहले भी बीजेपी लगातार कह रही कि कांग्रेस विधायकों का कल्चर है, पहले छेड़छाड़ का मामला था, आप खुलेआम बंदूक चला रहे हैं, फायरिंग कर रहे हैं।
मैं इसमें बहुत अच्छी चीज बोलूं, आप दिखाना जरूर। जिस दिन वो ट्रेन वाली घटना, खैर अब वो अदालत में है, उसमें टिप्पणी नहीं करना चाहिए, पर सुबह सुबह जब आप लोग आए थे तो मैंने कहा था कि कौन है मुझे नहीं पता, पर जब पता चलेगा कोई व्यक्ति कौन है तो भाजपा बैकग्राउंड का निकलेगा। मैंने कहा था आप लोग के पास बयान होगा। नवीन भाई बयान होगा?
वीडियो को की जांच को लेकर आप तैयार हैं?
हाँ, एकदम तैयार हूं, एकदम तैयार हूं।
तो बिल्कुल खासतौर से यही सफाई दी जा रही है, कहा जा रहा है कि जो जश्न में शामिल थे और जो फायरिंग का वीडियो वायरल हुआ है वो दिवाली वाला तमंचा था।
जी।
खासतौर से आतिशबाजी भी की गई थी और वो इसीलिए वो तमंचे को लेकर गए थे और हर प्रकार की जांच को लेकर वो तैयार हैं कि जो सरकार कह रही, गृह मंत्री कह रहे हैं कि वीडियो की जांच हो तो जांच हो जाए। वो जो तमंचा उन्होंने चलाया, जो बंदूक चलाई है, वो दिवाली पर पटाखों के तौर पर इस्तेमाल करने वाली बंदूक है। प्रीता।
जी, जी सूरज, तमाम जानकारी के लिए आपका धन्यवाद। तो कांग्रेस विधायक सुनील सराफ को हमने सुना, बंसल न्यूज पर खास बातचीत में उन्होंने इस बात का जिक्र किया है और कहा है कि इस वीडियो की सत्यता की जांच की जानी चाहिए।